प्रणाम। मैं हूँ Alka और हम बात कर रहे हैं भगवान बुद्ध व बौद्ध धर्म की। इस श्रृंखला में ली गई कहानियाँ ऑन्द्रे फर्डिनांड हेरोल्ड की पुस्तक the life of Buddha according to the legends of ancient India पर आधारित हैं। लगभग ढाई हज़ार साल पहले एक बहुत ही सुंदर नगर कपिल वस्तु में राजा शुद्धोधन व उनकी पत्नी महामाया के यहाँ एक अत्यंत तेजस्वी बालक का जन्म हुआ। बालक का नाम सिद्धार्थ रखा गया। सारे नगर ने बालक के जन्म के उपलक्ष्य में त्योहार मनाया। इसी समय असित नामक एक संन्यासी ने नक्षत्रों में बुद्ध के जन्म को पढ़ा व तुरंत शाक्यों के राजा राजा शुद्धोधन की नगरी कपिल वस्तु पहुँचा। राजा ने उनका स्वागत किया व अपना पुत्र उन्हें गोद में खिलाने के लिए दिया। असित ने बालक को ध्यान से देखा और पाया कि उसमें सभी शुभ चिन्ह अंकित हैं। यह देखकर उन्होंने आकाश की ओर सर किया और जब पुनः नज़रें झुकाईं तो राजा शुद्धोधन ने पाया कि उनकी आँखें गीली थीं। राजा शुद्धोधन पुत्र के लिए चिंतित हो उठे। परंतु संत ने कहा कि उनकी आँखों में आँसू बालक के लिए नहीं, वरन खुद अपने लिए हैं, क्योंकि वे बालक के प्रवचन सुनने के लिए जीवित नहीं रह पाएँगे। यह सुनकर सभी प्रसन्न हो गए। राजा सिद्धार्थ के जन्म से प्रसन्न थे, परंतु महारानी महामाया यह सुख अधिक दिन न देख पाई। पुत्र के जन्म के सात दिन के भीतर उनका स्वर्गारोहण हो गया। तब सिद्धार्थ को उनकी बहन, यानी महामाया जी की बहन महाप्रजापति ने संभाला। महाप्रजापति महामाया की ही भांति सुंदर व सुशील थीं। उन्होंने बालक सिद्धार्थ के लालन पालन में कोई कसर नहीं छोड़ी। बालक सिद्धार्थ को क्षत्रियों को दी जाने वाली सभी प्रकार की शिक्षा दी गई। वे ध्यान भी करने लगे। सिद्धार्थ के बचपन में ही एक बार महाप्रजापति के मन में उन्हें आभूषणों से सजाने का विचार आया। सेवक सुंदर से सुंदर रत्नों के थाल ले आए। उनमें सुंदर से सुंदर आभूषण ढूंढ ढूंढ कर उन्हें पहनाए जाने लगे। परंतु कोई भी आभूषण सिद्धार्थ पे न सजता। तब वन देवी महाप्रजापति के पास आई और बोली कि उनके लिए ये अनमोल रत्न भी बालक के सामने कांच के टुकड़े ही हैं।
यह रत्न तो तुम्हारे सेवकों को शोभा देंगे। जो रत्न यह बालक धारण करता है, वे शुद्धतम जल से बने अमूल्यवान आभूषण हैं और वे हैं इस बालक के विचार। इसका तेज सूरज और चंद्रमा को भी फीका कर देने वाला है। अतः इसे ऐसे ही रहने दें। महाप्रजापति ने इस बात को माना और जब बालक को देखा तो उसका दैदीप्यमान चेहरा वस्तुतः अद्भुत था। अंततः वह Buddha था। धन्यवाद। आगे की श्रृंखला में और भी। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। नमस्कार।